Hi everyone welcome to my YouTube channel. तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं योनेक्स के एक और रैकेट का voltriclite20i। तो जैसे कि मैंने वीडियो डाला हुआ है voltriclite25i का भी डाला हुआ है, तो ये रैकेट भी उस रेंज में है, बट ये थोड़ा सा उससे सस्ता है। तो अराउंड इसका टू, तो उसका एम आर पी था टू नाइन नाइन ज़ीरो, इसका एम आर पी है टू सेवन नाइन ज़ीरो, मतलब कि around two, two hundred piece इसका कम है। तो टू हंड्रेड पीस कम है तो कुछ इसमें डिफरेंस होगा ही ऑब्वियसली। और अगर ये रैकेट आपको अमेज़ोन वगैरह पे लेना है तो आपको ये एटीन हंड्रेड फोर्टी अमेज़ोन का अभी करंट प्राइस है इसका आज की डेट में। ओवरऑल देखा जाए तो ये मतलब ग्रेफाइट का फ्रेम है और ये भी अटैकिंग वोल्ट्रिक रैकेट से मतलब अटैकिंग के लिए अच्छे होते हैं। और थोड़ा इसका मतलब शाफ्ट भी अच्छा है, फ्लेक्सिबल है, तो कंट्रोल भी इससे अच्छा होता है। तो आ, ये रैकेट में भी आप सेम जितने इस रेंज में सब रैकेट में होता है थर्टी एल बी एस तक का टेंशन आप डाल सकते हो इसमें, तो उतने तक का ये वेयर कर सकता है। तो आप इसको अमेज़ोन फ्लिपकार्ट में भी खरीद सकते हो, चाहिए तो आप स्टोर्स में जाके भी खरीदो, आपको स्टोर्स में भी अराउंड एटीन हंड्रेड का पड़ेगा। अगर आ, इसका भी प्राइस है ट्वेंटी एट हंड्रेड, और तो अगर twenty eight hundred M R P है तो आप इसका एटीन हंड्रेड तक ही दो, क्योंकि इतने में ही मिल रहा है। अभी मैं बैंगलोर में हूँ तो बैंगलोर में भी इसका रेट यही है, सेम एटीन हंड्रेड का आपको मिल जाएगा। तो आप कंसीडर कर सकते हो ये भी रैकेट। ये रैकेट भी अगर आप voltriclite25i देख की बात करो तो ये भी आपको एटीन हंड्रेड का किस कहीं ना कहीं मिल जाएगा, बट मोस्टली ये टू थाउजेंड में ही सेल होता है। तो आ, आप अगर मैं बोलूँ दोनों में से कौन सा कंसीडर करना चाहिए तो आप voltriclite25i consider करिए, क्योंकि इसका थोड़ा शाफ्ट भी फ्लेक्सिबल है, तो थोड़ा इसका कंट्रोल ऑब्वियसली ज़्यादा रहेगा as compare to twenty I light. तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मिलते रहेंगे ऐसे ही, मैं और रैकेट्स की वीडियो डालता रहूँगा। अगर आपको कुछ से भी रैकेट पे डिटेल वीडियो चाहिए तो आप मेरे को आ, मेरे इंस्टाग्राम पे भी आप मैसेज कर सकते हो। इस, इधर भी आप मेरे को कमेंट्स करके बता सकते हो कि कौन से रैकेट पे वीडियो चाहिए। अगर कोई डाउट है तो आप मेरे से वो भी पूछ सकते हो। सो होप आपको वीडियो पसंद आई हो। आ, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.